बाइसेल सिगनल सोफ्टवेर में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं आज हम तुड़े का वीडियो बनाएगे आज का परफोर्मस के सॉफ्टर ने ओवर्वल क्या परफोर्मस दिया है और सॉफ्टर किस तरह वर्क करता है आज हम आपको बताएगे ICICI का हम चार्ट लेते हैं अगर आपने हमारा ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्क्राइब करिए क्योंकि हम इस सेडल पर फ्री में लाइव करते रहते हैं और आपको प्रॉफिट करवाते रहते हैं इसलिए लाइक एंड सब्क्राइब करिए सॉफ्ट्वर काम कैसे करता है आईसी आईसी का चार्ट लेते हैं सेल सिगनल दिया है सेल सिगनल कंफॉर्म है या फिर अनकंफॉर्म है उसको वेरिफिकेशन करना पड़ता है क्योंकि market के अंदर बहुत सारे signal आ जाते है buy sale, buy sale, buy sale करके आपको confuse कर देता है तो ये sale की condition ये है कि sale के पहले अगर downside blue triangle बना है तो sale signal confirm बन जाएगा वो definitely नीचे जाएगा वेश अगर sale कर दिया, sale करने के बाद software का काम खतम नहीं होता है आगे जाते आपको बोला और गिरेगा hold रखिये, आगे जाते फिर से बोला और गिरेगा hold रखिये जब तक वो नीचे गिरता रहेगा, जब तक software को लगेगा कि ये नीचे जाएगा तब तक इसा down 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 डाल के आपको hold करवाएगा और उसको लगेगा कि उपर जाएगा तो क्या करवा देगा यहां उपर की side arrow डाल देगा तब आपका exit बन जाएगा साथ में हम seat number 2 का भी एक verification लेते हैं वो कैसे होता है जैसे sale signal आया हम seat number 2 में जाएगे seat number 2 में आपको क्या check करना है seat number 2 में यह जो white कलर की line बनी है वो check करनी है अगर market उनसे down चल रही है तो मतलब की double verification तो यहां already down चल रहा है तो market double verification हो जाए उसकी accuracy है वो double हो जाएगी अगर दोनों seat से verify है तो कोई दूसरा example लेते है निफ्टी का निफ्टी के अंदर यहां sale signal बना है उसके पहले हम verification लेगे यहां चार confirmation डाला है एक दो तीन चार इसका मतलब यह होता है कि यह बहुत strong signal है और lot की quantity यहां चार गुनी कर दिजे अगर एक है तो बहुत अच्छा है दो है तो उनसे ज़्यादा है दो है तो दो गुनी quantity में काम करना है तीन है तो तीन गुनी quantity में काम करना है चार है तो चार गुनी quantity में काम करना है फोल स्ट्रॉंग सिगनल है और बहुत नीचे आया निफ्टी अपने चेक किया होगा हमारा लाइव इवेंट उसमें मैंने सेल सिगनल दिया था अभी भी सेल सिगनल चल रहा है आज तारिक है 23 चनवरी 2020 और यहां सेल करने के बाद मार्केट इतना नीचे आया सिट नंबर टू में चेक करते हैं इसका कनफोर्मेशन तो आप चेक कर पा रहा है कि यह वाइट कलर की जो लाइन बनी है वो अल्रेडी उनसे मार्केट नीचे की तरफ ही चल रहा है मतलग कि यह दोनों सिट से वेरिफाइट ट्रेड था बहुत अच्छा चला कोई दूसरा हम चेक कर लेते हैं कोई दूसरी स्क्रीफ अब बाई का एक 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 जमपल ले लेते हैं जैसे कि ग्लेन मार्क उसके अंदर बाई सिगनल आज का ट्रेड है करीब हम 10.55 पर buy signal मिला है ये buy signal perfect trade है क्यों perfect है क्योंकि buy के पहले उसने एक upper side blue confirmation दिया है इसलिए ये buy perfect है पर साथ में हमेंने बोला कि seat number 2 का भी verification दे लिजे तो वहाँ हमें verification नहीं मिला है क्यों? क्योंकि जो ये white color की line है वो उनसे उपर होना चाहिए तो market उनसे उपर चड़ा जाता है cross करकर यहाँ तो वो double verify हो जाएगा पर अभी नहीं है तो मतलब कि थोड़ा wait करिए या फिर इसमें trade न करिए क्योंकि इसकी accuracy level है वो calm है क्योंकि seat number 2 ने verification नहीं दिया कोई दूसरा भी check कर लेते हैं जैसे कि crude oil तो crude oil के अंदर हमें यहाँ sell signal मिला है sell signal के पहले आप चेक करते हैं कि confirmation मिला है हाँ मिला है देखिए तो already confirm है और यहाँ आगे जाके आपको बोला गिया था कल 22 तरीको 6 बज़े की और गिरेगा hold रखिए यहाँ बोला आज market open हो गया फिर से बोला और गिरेगा hold रखिए और seat number 2 में verification करते हैं तो already verified trade है क्योंकि यहाँ चेक कर पा रहा है कि यह जो white color की line है वो already उनसे market नीचे की तरफ ही चल रहा है तो मतलब कि दोनों seat से verified trade था बहुत अच्चा moment दिया अगर sideway trade होगा तो उसको गलत बता देगा तो एसी ही तरह हम आपको हमारी सेनल पर live session free में देगे आपको जो भी देखना है हम free में बताएगे इसलिए हमारी इस सेनल को like करिए, share करिए, subscribe करिए thank you दोस्तों, चाहिए